सो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक है कि मल्टीपल Pdf File को एक Pdf File में कैसे बनाया जाए, या कन्वर्ट किया जाए, या फिर उसको हम टेक्निकली बोल सकते हैं कि मर्ज किया जाए। तो आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि मल्टीपल Pdf File को आप एक ही फाइल में कैसे मर्ज कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप पर यहाँ पर एक फोल्डर मैंने बना रखा है पीडीएफ टू मर्ज। इसको मैं ओपन करके आपको बताता हूँ। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि दो Pdf File पड़ी है। अभी मैं आपको एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर दो Pdf File को एक Pdf File में मर्ज करके बताने वाला हूँ। तो देखिए पीडीएफ वन आप देख सकते हैं, यहाँ पे ओपन करके बता देता हूँ मैं आपको। तो पीडीएफ जो वन है उसके अंदर पर इतना अभी डेमो लिखा हुआ है फाइल वन, और पीडीएफ जो टू फाइल है उसके अंदर फाइल टू लिखा हुआ है। मतलब कुछ ना कुछ कंटेंट हमने अभी एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर डाल दिया है। देखिए फाइल वन और फाइल टू, तो आपके पास जो Pdf File है हो सकता है कि उसके अंदर ज़्यादा कंटेंट लिखा हो तो उससे भी कोई मैटर नहीं है, वो आपस में जो है वो आसानी से मर्ज हो जाएगी। तो देखिए, तो दोनों फाइल हमारी जो है वो आ, आपको भी ऐसे ही करना है कि एक फोल्डर बना लेना है। उस फोल्डर के अंदर जितनी भी फाइल है वो पहले से आपको जो है वो तैयार करके कॉपी पेस्ट करके रख लेनी है, भले वो दो फाइल है या दस फाइलें हैं, जितनी भी वो Pdf File है वो सारी एक साथ रखनी है और उनको नंबरिंग देते हैं वन टू थ्री करके, जिस क्रम में आपको उनको जो है वो मर्ज करना है। तो ये हमने करके रख लेना है। और उसके बाद फिर आपको अपने ब्राउजर में आना है। वेब ब्राउजर में जाने के बाद गूगल डॉट कॉम के अंदर आपको ये सर्च करना होगा merge multiple PDF into one. ये आप अगर सर्च करेंगे, या फिर मैं इसकी वेबसाइट भी आपको बता दूंगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, तो वहां से भी आप जा सकते हो। तो देखिए आपको ये वाली वेबसाइट मिलेगी स्मॉल पीडीएफ डॉट कॉम, और इसके अंदर पहले ही ये जो हाइपर लिंक आपको मिल जाएगा merge Pdf नाम से, combine PDF online for free. तो इस पे आ जाएंगे हम, इस पे क्लिक कर देंगे तो ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी आपकी। देखो इसको एक बार फिर से ओपन कर लेते हैं हम, यहाँ पर ओपन इन न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं, यहाँ से राइट क्लिक करके। तो देखिए इस टाइप का यूजर इंटरफेस आपको मिल जाएगा। यहाँ पर यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा चूज फाइल्स और ड्रॉ पीडीएफ हियर. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पर चूज फाइल पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे जहाँ पे भी हमने फाइलें रखी, जैसे कि हमने डेस्कटॉप पे पीडीएफ टू मर्ज नाम से एक फोल्डर बना रखा है, तो इसको हम डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से हमारी जो दोनों फाइलें हैं उनको सेलेक्ट करके ओपन करेंगे। तो देखिए हमने फाइल जो है वो ओपन कर ली है यहाँ पर। तो देखिए अब यहाँ पर ये आपको क्या करना होगा, यहाँ पर दो ऑप्शन पूछ रहा है ये, क्योंकि इसका एक फ्री वर्जन भी है इस वेबसाइट का और एक प्रो वर्जन भी है जो कि हमको परचेस करना पड़ता है, लेकिन फ्री में भी हमारा काम हो जाएगा यहाँ पर। तो देखिए मर्ज फाइल दो ऑप्शन पूछे जा रहे हैं आपसे, तो arrange and combine entire PDF any way. तो ये फ्री जो वर्जन है उसमें ये अपने हिसाब से जो है वो पीडीएफ को मर्ज कर देगा। अगर इसका प्रो वर्जन लेते हैं तो आपको अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं। तो अभी हम फ्री वाले वर्जन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर और फिर चूज ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए अब यहाँ देख सकते हैं आपको दोनों फाइल दिख जाएगी, फाइल वन और उसके अंदर का कंटेंट भी आप देख पाएंगे क्या लिखा है इसमें। उसके बाद आपको merge pdf पर क्लिक करना होगा। देखिए अब मर्जिंग जो है वो ऑन हो चुकी है और देखिए यहाँ पर ये हमारी फाइल बन चुकी है। देखिए ये पूरी जो है मर्ज हो चुकी है, फाइल वन आ चुकी है पहले, उसके बाद फाइल टू। तो यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए तो P D F one merged dot P D F नाम से इसको नाम मिल चुका है और ये डाउनलोड हो चुकी है। और यहाँ से हम ओपन फाइल करके इसको यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ये देखिए हम तो ओपन करके बता दिया है मैंने आपको। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप मल्टीपल अलग अलग बहुत सारी Pdf File अगर आपके पास है और उसको एक फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।